नमस्कार जी सच साहिब क्या नाम है जी आपका? हेमलता कहां से हैं आप? MP गॉलियल संत रामपाल जी महाराज से आपने नाम दिख्षा कब ली? संत रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा हमने संथ 2013 21 मार्च को ली संत रामपाल जी महाराज से नाम दिक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ती साधनाई करते थे संत रामपाल जी महाराज से नाम लेने से पहले माता की विश्णु भगवाने की साहिवामा की मंदर जाते थे हर गुरू बार प्रसाथ चड़ाते थे संकर्जी का रिताल का ब्रत भी रहते थे बादों का, लाब तो नहीं हुए, हानी शुरू हो गई, हमारे पती को सुराइसिस की बीमारी हो गई, सारस शरीर इतना था कि वहां पर उंगली भी नहीं रख सकते, आगे सर इतनी तनी चम्री जारते थे, जाड़ू लगाते समय वि आते थे इलाज करवाया सारसुस से भी दवाय ली जो गजराजा गौलियर का बड़ा हस्पिटल गजराजा में बैठते हैं उनसे भी तीन अजार की दवाय आती थी काम दंदा इतना था नहीं चूट जाता था सारी में बहुत दर्द रहता था सुचते थे बच्चे कैसे पाल रहे हैं फिर भी ये भगवान हमारी साहता क्यों नहीं कर रहा है कभी कभी लगता था ये पत्तर में बैठे हैं तो कहीं पत्तर तो नहीं फिर 2011 में लड़का पेट में बच्चा आया और वो सिविल हॉस्पीटल में अच्छी तरह नॉर्मल डिलिवरी हो गई इककीस दिन काओ का मारे बच्चा कहतम हो गया उसकी कनपड़ी नीली पड़ी थी तुमारे पती ने वोला की आपने इसके उपर हाथ रखाया मुँपे बच्चा आपने मारा है है बगवान मैं मा माँ हूँ मैने तोने बच्चों को भी लिटा आया मैंने अपने पती जोड़ की प्रार्थ नहीं कि ये बच्चे को मैंने नहीं महारा चंद 2010 में हमारी मम्मी भाईया करोंतां से नामदान लेकर आई संत्रामपल जी महाराज से उन्हों ने बताया बाई हमारे पास आया हम संडे के दिन गोवर से लीप कर पूजा करते थे सूर्व भगवान कुर् प्र भी प्रत पूजा बंद नहीं कर रहे थे हानी हो रही है पर बाई बोला आप भगवान को नहीं जानती जो जो सच्चा परमातमा उसे आप नहीं जानती कौन है घदी आपको समझ में 노 आरा आप हमारे साथ चलों मारी घर ले गया तो वाँ पर गुरुजी का ससंग चल रहा था मुझे समझ नहीं आया कि परमात्मा क्या बता रहे हैं चरपुरस अचरपुरस तो ग्यानगंगा दी कि आप ग्यानगंगा पुस्तक लेते जाओ घर पे आके मैंने उसे पढ़ा अनवा पड़े वक्तों के पीछे तो तोड़ी इर्दह में आई कि परमात्मा है संत्रामपालजी महराज तो वो तेड़ साल पुस तक हमारे गर पर रखी रही कभी कभा पड़ते थे और लोगों को भी बताते थे हमने नामदान तो नहीं लिया था कि संत आई है यह भगवान है इसे नामदान ले लो सारे रोग कतम फिर हम कहते थे मेरे तो रोग कतम नहीं हो रहे है मेरे घर हो जण रहा है मेरे पती भी मुझे उस बच्चे के पीछे लड़ते थे तुने माल डाला और इसमें हम सब को बता रहे हैं कि जो भगवान है जो बेदों के अनसर भक्ती है उसमें गुरुजी ने लिखा है इस लोग नंबर मी लगा है बेद में हमी बताया कभीर रंगार सी कभीर बंबार सी पुराने रोगों को नास करने वाला पुराने गोर से गोर पापाँ को नास करने वाला परमातमा तत्तर सी संत की सरण में ज हुब थो और पेट में आया जो है भी वह बPop लिए तो वह पहले जा आनद कर्वान अपड़ा नर्ज फ़ये बच्छा पॉला तो रहले आपको मुख्ची भी मिलेगा और ये आपके परिशानी टल जाएं तो यह वह से बोला कियो भगवान है कि तु किताब नहीं पढ़ती पढ़ते तो हैं किताब पढ़ते हैं लिकिना में क्यों नहीं सुक मिल रहा है कि पीटा नामदान लेना पढ़ता है गुरुजी से हम घर घर पर भगजी को बोला भगजी नौनमीज की रेस्टुडेंट में काम करते थे काते पीते भी ते नहीं पर वहां पर पर मातमा आए वह भगवान है तो बूले वह भगवान है कि यहां तो किसी दोस्तों से पूचा है बोले गुरु तो ठकती अपना दंदा बना रखा है क तो उस बच्चे को दो तीन तीन दिन में भूकी रहती थी वह भी बच्चा मैंने प्रार्त ना लगाई गुरु जी आप पर मातमा वह बच्चा भी गिरने वाला था क्योंकि जम उस बच्चे का ब्लड़ भी आता था टौलेट में और इससे टुकड़े भी आती थी कि अभीर साहिब वो चौरा पर वेटे समुद्र को बांध रहे हैं वो फोटो लेके उसके फोटो कोपी कराके उने घर में लगा दी घर में लगा दी तो बूत प्रोंतों का जो साय था जो हमें आवाजे आती थी सो नहीं पा देते वो बंद हो गया और दूसरा यह लोकेट ज ठरिख मेरे मेरे पती राजी नहीं हो जाने को कि बोले को कोई नहीं है ऐसे इसस अफटकते हैं तो हम पता कर रहा है कब जाएं इस तारी को भाई यह से पूछ रहते इस और तो रात में सो गई मेरे बेटे को सपना दी यह ग्रुरुजी ने बेटा 21 तारीक को आना तुम्हें नाम मिलेगा पूरे परवार को मिलेगा बरवाला आ जाना सत लोग आसरम में लड़की उटके बोल लगी मुझे नहीं पता कौन सी तारीक बीस को चलो 21 को गुरुजी नामदान देंगे फिर आसरम गए आसरम में जमने नाम वहां पे फोर्म बहा भोने आप नामदान लेलों नहीं मुझे नाना है बोले नहीं नहीं आप मायराज आ सिदे जाके नामदान लिया वहां पे संत्रामपाल जी महराच से नामदान लिया जो लाटकर बापस आए मारे बहग जी की ढारू चूट गई चो पूडिया हमें भी आदद पड़ पुड़िया काने की बोवी छूट गई पहले गुरुजी ने तीन महीना से चुटवा दी थी नामदान लेने से पहले और फिर बुला लिया मालिक ने तारीक दे के सारण में और उधर से लोटे तुमारे भगत जी नॉन्वेज काम चोड़ दिया आप घर पे बैट गए माना करने लगें दोनों सुम्रण गुरुजी ने जैसे भी बक्ती बताई आप घरवाले सब बोले कि आप इतने परिसान हो रहा हूं तो तुम यह सब चोड़ दो मेरी कहा है परिसानी इनका रोग ठीक हो रहा है बगत जी ठीक हो गए मेरे पती देव ठीक हो गए बिमारी भी ठ हुए तो बहुत चमतकारी हो गए जी बंदान दे गए गुरुजी जब बच्चे डिलिवरी होने थी दो तारीक को ऐसा डॉक्टर ने बोला था दो को मारे पती देव रेडी लगाते थी उस पर चले गए रेडी के बाद पानी वरसात होने लगी फिर लड़की ने फॉन ल ले गई सिफल हॉस्पीटल से बना कर दिया पर साथ से भी मना कर दिया कि इनके डिलिवरी आने हो सकती बहुत एल्टा सांट जा चे देखि के बोलें यहां पर ने मुझकल है यहां पर मसीने भी नहीं हैं सायद इनकी जान को कत्रा भी है तो महां पर ले गए वहां पर ऑप तो आपरेशन सुरू होने के बाद मारी दम घुटना सुरू होगी ऐसी लगी कि मारी सौंस निकलने लगी निकलने लगी कुछ भी नहीं तो ऐसा लगा कि पीछे मारी संत्रामपाल जी महाराज खड़े हैं मैसुस हुआ कि सर पर आत रह रहे हैं और नाक के दोरा ऐसी ठंडी स मारी अंदर गई तो महां पर बात भी करने लगे डॉक्टरों से पूछ रहे हैं जूनियर डॉक्टर तिर्नस थी कैसा है मारा बच्चा बोले ठीक है वजन वजन कैसा है कितना बड़ा है अच्छा है आपका आप लेटी रहो और हम से डिलेवर ही हो गई पंदा दन के बाद बरवाला गए बच्चे को लेके गुरुजी के पास और उससे पहले जमाई डुरेवर ही हुई तो बारा गंटे तक बच्चे को दूद नहीं मिला बगलवालों से मांगा पलंग से कि बच्चे के लिए थोड़ा सा दूद दे दो बच्चा बूंका है डॉक्टर चेक करने बोली नहीं हम दूद नहीं देंगे हमने का अगर आप हमसे कोई मांगता तो हम तो सारा दूद बच्चे को दे देते अपना भी पिला देते हाँ जोड़ जोड़ के कहरें कोई थोड़ा सा दूद दे दो इस बच्चे को पिलाना है तो बोली नहीं हमारे पास दूद नहीं हैं रहे गए हमारे पती दूद लेने बाहर चले गए वो लेके घर से कहीं किसी के पड़ास में गाया है वहां से लाएंगा ऑस्पिटल नहीं पहुंचे मम्मी ने भी मांगा रात की कि बारा बजी की बच्चे जन्मा सुभाई का दुफैर को एक बच गए अब उस रोना होगी तो सिकाई विकाई के लिए ले गए बोले आप मम्मी आप बताती है घर पर आगे कि आप यादस को बैटी ती ना तो बच्चे को पैचार रही थी डॉक्टरों को मार रही थी काट रही थी वहां पर इतना अंगामा कर रही थी आपको रस्तियों से बांदा गया हमें मैं ऐसा ऐसा थोड़ा थोड़ा याद है कि मैं भाईयों को गुसा मार रही थी और पहचानने की कोसस कर रही थी कि हमारा भाईया लेकिन नहीं पहचान पा रहे हैं मम्मी भी याई यह हमारी माँ है तो हम उनसे बात नहीं कर पा रहे हैं और जब सो गए तो गुरुजी हमारी आत्मा को बर्वाला ले गए संत रामपाल जी महाराज हमारी आत्मा को बर्वाला ले गए संत रामपाल जी महाराज उपर कदी सिंगासन पर बैठे हुए हैं हम लोग नीचे बैठे हैं थम पूछ रहे हैं आपस में भक्तमती भागत जी से कि यह पर किया हो रहा है। एक दूसरी को कपड़ा क्यों फिर रहे हैं। उन्हें पर पागलों की हुए हूँ ठीक हो रहे हैं। ऐसा करके मैं पर्मातवा ने हमारी तनी रख्चा कि उजड़ावकर घरवसाया। पती भी सही सलामत कर दिये, वह आप नहीं लड़ती, कभी नहीं लड़ती, कोई भी काम हो पूछ कर करती है, ऐसा कर ले, या नहीं कर ले, गुरुजी से प्रास्थना करके करते हैं संत्रामपाल जी महाराज से परिवारतों, बचाया ही, और में भक्ती भी सही मिल गई, क्यों संत्रामपाल जी महाराज की सरण में आये हैं, तम्हारा घर भी बचा, ग्वालियर में दिंदेल नंगर महाराज है कॉंपलेक्स भन, ससाइब नाम से, अच्छा कहसर है स्टुडेंट है, और मालिक अच्छी बरक्कत भी घर में हो रही है, बच्चे भी अच्छी तरह से बहुत प्राप्त हुए, और होते ही रहते हैं, बताएं तो बताएं भी नहीं पाएंगे, संसार जगत के भाई वहनों से, हम यह हांत जोड़कर कर्वत होकर प्रारतना करना चाहेंगे, कि चैनलों पर संत्रामपाल जी महाराज का प्रोग्राम आता है, तो आप वहां जो प अरवारवालों को भी दिलाओ, आत्म कल्यान होगा यही भगवान है, संत्रामपाल जी महाराज नियमें बचाने वाला कोई नहीं है, धन्यवाजी, ससाहें अरक नहीं है मतिरी जी महाराज का यहीं है, जत्यस कि प्रोग्राज को पुल्या जत्रामपालान है, तो आता है, पि Production